खबर मेजा, प्रयागराज की रिपोर्टर आर एस यादव द्वारा की गई रिपोर्ट। मेजा कोतवाली के कोहड़ार पुलिस चौकी क्षेत्र के इसौता,गांव निवासी आकाश निषाद, उम्र लगभग तेईस वर्ष, पुत्र राधा कृष्ण सोमवार की सुबह शौच हेतु जो कि गांव के ही नाले की ओर गया हुआ था। इस दौरान गांव के ही रामधनी पुत्र शिवचरण शिवचरण पुत्र सदेही ने उसे दबोच लिया, जहां पुरानी रंजिश एवं प्रेम प्रसंग को लेकर गांव के ही लोगों द्वारा नाले के पानी में डुबोकर मौत के घाट उतार दिया गया। आरोपी मौके से भाग खड़े हुए। वही ग्रामीणों को घटना की जानकारी हुई तो स्वजनों को सूचना दी। उक्त सूचना पर रोते बिलखते स्वजनों के साथ भारी जनसंख्या में ग्रामीण घटनास्थल पहुंचे और उक्त मामले की जानकारी पुलिस को दी गई। सूचना पर कोहड़ार चौकी प्रभारी अखिलेश सिंह दलबल सहित मौके पर पहुंचे। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोमा हेतु शहर भेज दिया। बता दें कि उक्त प्रकरण में चौकी प्रभारी ने बताया कि पुरानी रंजिश एवं प्रेम प्रसंग को लेकर युवक को नाले के पानी में डुबोकर मौत के घाट उतारा गया है। वहीं मृतक के भाई पवन की तहरीर पर उपरोक्त आरोपियों के विरुद्ध हत्या सहित सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्ज कराया है। मामले में प्रेम प्रसंग की बात सामने आ रही है। घटना को लेकर मृतक की पत्नी अर्चना एवं एक वर्षीय बेटा बेसुध हो गए हैं। गांव की स्थिति तनावपूर्ण बताई जा रही।
चैनल पर दिखाए जाने वाले सभी न्यूज से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।